स्वागत है दोस्तों इस नए वीडियो में। इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे एयर इंडिया के प्राइवेटाइजेशन यानी एयर इंडिया के निजीकरण के संबंध में। कई दिनों से एयर इंडिया के निजीकरण की बात चल रही है, सरकार को कई तरह के ऑफर मिल रहे हैं। इसे हमें दो तरह से देख सकते हैं। पहला, निजीकरण के ऑफर क्या है, कौन बिडर्स हैं। दूसरा, कर्मचारियों का क्या होगा प्राइवेटाइजेशन के बाद। आठ अरब डॉलर के कर्ज के साथ एयर इंडिया कई मुश्किलों का सामना कर रही है। ब्रिटेन के केयर्न एनर्जी अपना एक दशमलव दो अरब डॉलर के लिए कानूनी रास्ता अख्तियार कर चुकी है और कई जगह पे उन्होंने कानूनी रास्ता के द्वारा उन्होंने कब्जा भी किया है कुछ एसेट्स पे। खैर, टाटा ग्रुप जो बिडिंग में अग्रणी है, इस सौदे में क्षतिपूर्ति की तरफ देख रही है। सरकार भी कुछ अच्छे ऑफर लेके आ रही है जिसमें क्षतिपूर्ति का ऑप्शन है। यह एक अच्छा संकेत है टाटा ग्रुप और स्पाइस जेट के लिए जो अग्रणी ब्रीडर हैं इनके लिए। अब आते हैं मुद्दा जो हमारे लिए सोचने की बात है कि आखिर प्राइवेटाइजेशन के बाद, निजीकरण के बाद कर्मचारियों का क्या होगा। एयर इंडिया का निजीकरण उनके कर्मचारियों की नींद उड़ा चुका है। उनके विषय में क्या निर्णय लिया जाएगा यह अभी तक पता नहीं चल सका है। जहां तक सरकार का सवाल है, उनका कहना है कि वो कर्मचारियों के हितों का पूरा ख्याल रखेगी। कर्मचारियों को छः महीने के अंदर उनके दिए जाने वाले अपार्टमेंट को खाली करने का निर्देश दिया गया है। कई अन्य चिंताओं में पीएफ, मेडिक्लेम व कई अन्य सुविधाएं जो एक सरकारी जॉब में रहने के दरमियान मिलता है उसका क्या होगा, उनके जॉब सिक्योरिटी का क्या होगा, उन्हें कितने दिनों तक सुरक मतलब जॉब की सुरक्षा मिलती रहेगी। बहुत सारी चिंताएं उन्हें दिख रही है। सरकार क्या करती है यह तो देखना होगा आगे। खैर, सरकार किस प्रकार का सौदा करती है और साथ ही कर्मचारियों का क्या ख्याल रखती है या इसमें किस तरह का बैलेंस या संतुलन बना पाती है, यह भी हमें देखना पड़ेगा। लेकिन सोचने की बात कुछ और भी है, जैसे एयर इंडिया का यह प्राइवेटाइजेशन, निजीकरण हमें यह सोचने पे मजबूर करता है कि आखिर ऐसे कौन से कारण रहे जो एयर इंडिया की यह हालत हो गई और कर्मचारियों का कहाँ दोष और सरकार सरकार ने इस दरमियान में से कौन-कौन से कदम उठाए जिससे इस स्थिति में एयर इंडिया जैसे विशालकाय ऑर्गेनाइजेशन पहुंच गई जो नहीं पहुंचनी चाहिए थी। खैर, इसको सोचने के लिए बहुत सारे चिंतक, विशेषज्ञ और सरकार की मशीनरी है। फिलहाल मैं इस चिंतन के साथ आपको छोड़ के जाता हूं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।